यकीन मानिए ये चटनी सुपर बहुत ज़्यादा ही टेस्टी बनती है। तो एक बार आप ज़रूर बनाएँ मेरे तरीके से। तो चलते हैं, देखते हैं ये चटनी कैसे बनाते हैं। तो इस चटनी को बनाने के लिए हमने यहाँ पे beatroot लिया है, थोड़ा सा कड़ी पत्ता, दो लाल हरी मिर्च है और थोड़ा सा अदरक, थोड़ा सा लहसुन और थोड़ा सा हमने इमली लिया है, बीज को निकाल लिया है। तो अब हमने पैन में सरसों सरसों का तेल डाला है, थोड़ा सा सरसों के दाने हमने इसमें डाले हैं। सरसों का दाना आप देख सकते हैं चटक गया है। इसमें हम अदरक लहसुन जो था उसे हम यहाँ पे डाल दिए हैं, साथ में कड़ी पत्ता और जितने सामान हम उसमें लिए थे, जितनी चीज़ें, उन सभी को हम एक एक करके इसमें डाल देंगे। तो यहाँ देख सकते हैं हमने सभी चीज़ें इसमें डाल दिया है। लास्ट में हमने इमली भी डाल दिया इसमें। तो इसको हम भूनेंगे, बिना नमक डाले हम इसे फ्राई करेंगे। इसे लगातार हम चला चला के भूनेंगे। फ्लेम जो है यहाँ पे मेरा मीडियम टू लो है। तो यहाँ देखिए लगातार चला चला के हम इसे भून रहे हैं। अब एक दो मिनट हो गया था मेरा भुने हुए। तो अब इस स्टेज पे हम इसमें एक डेढ़ चम्मच जो हम ये दाल होती है उड़द की दाल, उसे हम यहाँ पे डाल देंगे और इसे हम फिर और एक दो मिनट हम मिनट लगातार चला के इसे हम भूनते रहेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने इसे भून लिया है। इसे लगातार चला करके दाल का भी कलर मेरा हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तब हम गैस को बंद कर दिए हैं, इसको ठंडा होने देंगे। तो यहाँ देख सकते हैं यहाँ हल्का ठंडा हो गया है। इसे पूरी अच्छा खासा मतलब कि पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे। तो यहाँ ठंडा होने के बाद इसको मैंने मिक्सर जार में डाल दिया है और यहाँ पे हम इसमें थोड़ा सा नारियल डाल रहे हैं। तो आप चाहे तो इसमें ये नारियल स्किप भी कर सकते हैं, मगर नारियल ज़रूर डालें, इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अब नारियल डालने के बाद इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और नमक डालने के बाद इसे हम एक फ़ाइन पेस्ट हल्का सा पानी डाल के इसको हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं ये जो पिंक पिंक कलर है, बहुत ज़्यादा सुंदर कलर आता है। इससे भी डार्क पिंक जो होता है वो आपका कलर आएगा। तो यहाँ चलिए, अब आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं। मैं इसको हल्का सा तड़का और ऊपर से हल्का सा दे दे रही हूँ। तो तड़का देने के लिए मैंने सेम पैन में यहाँ पे सरसों का तेल लिया है, उसमें थोड़े से सरसों के दाने डाले। यहाँ देख सकते हैं सरसों का दाना मेरा चटकने लगा है, स्प्लटर होने लगा है। तब इसी में हम थोड़ा सा कड़ी पत्ता, दो लाल मिर्च डाले हैं और इसको हम थोड़ा सा कुछ सेकंड रखने के बाद इसे हम इस तरीके से देखिए यहाँ मेरा फ़ौरन जो इसका तड़का मार रहे थे वो तैयार है और इसको हम चटनी के ऊपर यहाँ पर डाल दिए हैं। तो इस तरीके से मेरा ये beatroot का चटनी बन के बिल्कुल तैयार है। आप ज़रूर बनाएं और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.